नमस्कार दोस्तों हर्दिक स्वागत है हमारे इस यूटूब चेनल हेल्थ गुरुजी टीपस में दोस्तों आज के स्वीडियो में मैं आपको मिर्गी दूर कने के घहरेलू उपाय बताऊंगा जहां बिल्कुली दोस्तों आज जो पाय पता रहों इस उपाय से आप पूरान इसे पूराने मिर्गी के दवरे को ठीक कर सकते हैं और दोस्तों बात करों तो मिर्गी के दवरा आना बंद हो जाएगा एक बार यह दवा कर लोगी तो दोस्तों इससे पहले जान लेते हैं कि मिर्गी क्यों होते हैं तो देखें दोस्तों तंत्री का तंत्र की कायरा बढ़ यह हो सकते हैं जैसे कि कोई दूरघटना के दौरान यदि सीर में चोट लग जाए तो यह मिर्की का कारण हो जाता है या दोस्तों कभी कभी brain tumor के कारण यदि छती होगा brain tumor को तब यह आगे चल करके मिर्की का कारण हो जाता है और बात करूं दोस्तों जन्मा के यह जन्मा के दौरान यदि किसी को चोड लग जाए गर्भा वस्ता के के कारण हो जाता है चैले मैं मर्गी ठीक करने का को उपाय को जो प्योग करना है इस आपको लसुन की कली को उप्योग करना है चले मैं आपको बतातों कैसे करना है देखे सबसे पहले आप इस तरह से लसुन की कली को निकाल लेजिए आपको असानी से इस तरह से लसुन की कली निकाल देना है और दोस्तों लसुन की कली प्रया हर किसी के घर में मिल जाएंगे य हुआ हैं जल्लें वैं आपको बतातो हूं कैसी मिलाना है तो देखिखे तरश्तों इस तरह से आपको गीं रख लेना और ओर आपको अपने घर कहीं घी काइस्तिमाल करना है तो से रहा सी आपको लसुन की कली में ये घी मिक्स कर देना फिर आपको जो है दोस्तों इसमें घी मिलाने बाद आपको से पूरी तरह से इस तरह से आपको ये मिला लेना है फिर आपको एक कड़ाई रखना है और कड़ाई में इसे गर्मा आज में जो फ्लाई करना है और लसुन की कली को तब तक कि आपको फ् तो देखे दोस्तों मैं पहले से आरेडी यह मैं बना के रखाऊं लसुन की कली तो इस तरह से आपको लसुन का कली काली पढ़ जाएं कि आपकी लसुन की कली तो इस तरह से आपको रखना है और दो लसुन की कली को आपको जो है सुबे सामझी है दोस्तों आपको दो लसुन क कली एक सुबे दो लसुन की कली और एक साम को दो लसुन की कली तो आपको दो लसुन की कली को सुबे साम खाली पेट में चबा करके खाना है और उपर से आपको थोड़ी से हो सके तो आप दूद पिल लिजे या हो सके तो आप थोड़ी से गर्म पानी पी सकते या ठंडे गु